नमस्कार, संजेसर मैफ्स स्यूडियो चैनल में आपका स्वागत है ये यूपी लेकपाल मैफ्स के लिए इंपॉर्डन कुस्चन की सिरीज है जिसमें ये पार्ट नमबर 11 है इससे पहले यहाँ पे 10 वीडियो जो अप्लोड हुएं तो इस वीडियो को चले हम शुरू करते हैं देखे स्क्रीन पर कुस्चन आया पहला एक सवा में 8 वेक्ती उपस्थे थे सवा के अंत में सभी ने एक दूसरे से हाथ मिलाया सवा के अंत में कुल कितनी बार हाथ मिलाये गए टोटल हैंड शेक यहां पर बताया है निकालना है देखीगा यह फार्मूला आपको सिखा देते हैं कुल हैंड शेक पहला कुस्चन है कुल हैंड शेक का यह फार्मूला है कुल हैंड शेक बराबर होता है एन एन माइनस वन बाई टू इस फार्मूले को आप learn कर लें easily question को कर पाएंगे देख रहे हैं by 2 है n है व्यक्तियों की संख्या n व्यक्तियों की संख्या है clear है यहाँ पर हमारे पास 8 व्यक्ति हैं जो एक दूसरे से handshake करते हैं तो यहाँ total handshake बराबर हो जाएगा equal to 8 into 8 minus 1 यह 7 हो जाएगा by 2 cancel कर दीजिए 4 आजाएगा 28 cool handshake हो जाएगे 28 तो option number correct हो जाएगा option C correct हो जाएगा तो आपको समझ में आया है यह आप channel पर पहली बार आए हैं तो channel को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें अगले question की तरफ बढ़ते हैं question number 2 देखें इस screen पर एक question भी पर इक्षा के point of view से काफी important question है एक आयताकर मैदान की लंबाई एवं चोड़ाई क्रमशा 30 मेटर वा 15 मेटर है इस मैदान को tile जिसकी लंबाई एवं चोड़ाई क्रमशा 2 मेटर एवं 1 मेटर है द्वारा cemented किया जाना है बताईए मैदान में कुल कितनी tile की आवस्यक्ता होगी तो यहाँ पर हमें निकालना है एक मैदान है जिसकी लंबाई 30 मेटर चोड़ाई 15 मेटर है और tile 2 to 1 के form में कितनी tiles यहाँ पर बिछाई जाएंगी यह हमें find करना है तो यह फार्मला आप देख लें total tile की संख्या question number 2 है tile की संख्या जो बड़ा भाग है मतलब मैदान है उसका area निकाल ले यहाँ पर मैदान का छेतर फल मैदान का छेतर फल area means और एक tile का छेतर फल एक tile का छेतर फल देख लें यहाँ पर total tile हो की आवज सेक्ता कितनी होगी area बराबर होता है लंबाई इंटू चोड़ाई tiles यहाँ पर है sorry tiles की जो लंबाई चोड़ाई दी है वो 2 is 2 1 है 2 इंटू 1 लिख लेंगे लंबाई चोड़ाई 30 meter इंटू 15 2 से divide कर दें यहाँ पर कितना जाएगा 15 15 का whole square कितना हो जाएगा 225 तो कितनी tiles की जुरुत पड़ेगी है में 225 tiles की अवस्सक्ता होगी तो option number correct हो जाएगा इसमें option D correct होगा तो चलिए next question देख लेते हैं question number 2 था question 3 देखते हैं यदि किसी संख्या के एक बटे तीन एवं एक बटे पांच का योगफल 64 है कोई संख्या है जिसका 1 by 3rd निकालते हैं और 1 by 5 निकालते हैं और दोनों का योगफल कितना 64 प्राप्त होता है तो आप संख्या बतानी है 4 option यहाँ पर दिए गए हैं 3 और 5 निकालते हैं 15 होगा दोनों ही कैसे नंबर हैं प्राइम नंबर हैं तो हमने मान लिया कोई संख्या है वह संख्या 15 मान ली कितनी मान ली है 15 यूनिट है तो यहां से 1 3rd अगर करेंगे तो 1 3rd हो जाएगा 3 पशे 15 पांच हो जाएगा और 1 फिफ्थ करेंगे 5 से डिवाइड करें 3 आ जाएगा तो आपने देखा यहाँ पर अगर हम 1 थर्ड कर रहें तो 5 आ जाएगा 1 फिफ्थ कर रहें तो कितना 3 आ जाएगा इन दोनों का योग फल कितना दिया है 64 है यह 15 यहाँ पर रियल नमबर नहीं है हमने अपनी तरफ से माल लिया 15 भी माल सकते हैं 30 माल सकते हैं 5 और 3 से डिविजबल नमबर 30 माल सकते हैं 60 माल सकते हैं जो भी आप मन करें तो 5 और 3 से डिविजबल नमबर होना चाहिए तो 5 तीन 8 योनिट हमने माल लिया, यह टोटल इकाई हमने मानी थी, सेंख्या 15 यूनिट, 8 यूनिट बराबर है, टोटल सेंख्या 64 के, तो एक यूनिट बराबर हो जाएगा, 8 से डिवाइट कर दी, 64, 48, 8, 84, एक यूनिट बराबर सेंख्या कितनी 8 है, तो हमारा जो रियल नमबर हमने मान रखा पंद्रा यूनिट माना है, तो पंद्रा यूनिट बराबर हो जाएगा, पंद्रा इंटू आठ, पंद्रा अठे, एक सो बीस, तो आपने देखा एक सो बीस ये करेक्ट आंसर है, या तो फ्रैक्शन मेथेड से आप इसको जोड़ लें, वो भी ठीक है तरीका, लेकिन ये थो प्रैक्शन ये करेक्ट है, वन ट्वेंटी इस दरा आइट आंसर, अगला कुश्चिन, इस स्क्रेन पर देखें अगला कुश्चिन, एक व्यक्ती ने 30%, सौरी, 3% चक्रवधी व्यास की दर्से, वार्सिक दर्से, दो वर्स के लिए 10,000 रुपे उधार लिया, दो अर्स पस उसे कितनी रुपे चुकाने पड़ेंगे, यहाँ पर आपको मूल धन दे रखा है, 10,000 रुपे, और दो साल का टाइम दे रखा है, टाइम डिरेशन, और रेट ओफ एंटरेस दिया है, 3% CI, परेनम, तो आपको निकालना है, अमाउंट, मिस्र धन कितना हो जाएगा, 10,000 र रुपे हैं, यह चौथा कुश्चेन है, 10,000 रुपे, अगर हम पहले साल का ब्याज निकालें, तो कितना निकलेगा, 3%, 3%, यह आजाएगा, 300 रुपे, यह 300 रुपे है, CI या SI, for the first year, पहले साल में हमें ब्याज कितना मिल रहा है, 300 रुपे मिल रहा है, आपको समझ में आ रह है, पहले साल का जो ब्याज होगा, वो साधन ब्याज भी होगा, और चक्रदी ब्याज भी होगा, आगले साल में, second year की बात कर रहे हैं, उसे ब्याज पर ब्याज लगेगा, 300 रुपे तो हो गई होगा, और extra जो ब्याज लगेगा, वो भी वहाँ पे होगा, देखी, past year की, यह 300 हो गया, तो second year के लिए 300 रुपे तो यह रहेगा, प्लस ब्याज, इस पर लगेगा, कितना पर्षंट, 300 का 3 पर्षंट कितना हो गया, 3 तरक को 9, 9 रुपे हो गया, तो total CI दो साल का, 2 वर्स का CI कितना हो जाएगा, 300, 300 कितना, 609, यह आ गया, 609, हमें निकालना है, मिस्रधन, तो आप एड़ कर लें, amount equal to होता है, principal प्लस CI, यह दिया है, 10,000 रुपे, प्लस 609, यह हो जाएगा, 10,609, आपने आपके देखा है, यह चक्रपरदी मिस्रधन है, total rupees आगे, 10,609, option number correct हो जाएगा, इसमें, A option, A option is the right answer, 10,609, तो आपको clearly समझ में आया होगा, देखे, पहले साल में, जो साधन व्याज होता है, वही चक्रपरदी व्याज भी होता है, क्योंकि मूल्धन सेम होता है, second year में ब्याज पर ब्याज लगता है, total हो गया, 609, amount equality होता है, principal plus CI, add कर दिया, तो चली हम next question देखते हैं, यह दी, एक आयताकार मैदान का परिमाप 480 मीटर है, और इसकी लंबाई, एवम चोड़ाई का अनुपाद, पांच अनुपाद तीन है, तो मैदान का छेत्र फल क्या होगा, यहाँ पे एक आयताकार है, rectangular form में एक छेत्र दिया है, जिसका परिमाप perimeter होता है, सभी बुजाओं का योग फल परिमाप कहलाता है, परिमाप बराबर आयता होता है, 2 into L plus B, जो कि यहाँ पे 480 मीटर दिया है, और लंबाई चोड़ाई का रेशियो दिया है, 5 is to 3, तो बैदान का छेत्र फल निकालना है, तो सबसे पहले परिमाप हम आपको फिगर के माध्यन से समझाते हैं, यह है rectangle आयत, यह लंबाई है और यह चोड़ाई है, हमने सामने की लंबाई है, एक्क्वेल होती है, चोड़ाई भी एक्क्वेल होती है, यहाँ पे चारो सीर्स कोड, 90-90 डिगरी के होती है, आयत है, इसका परिमाप बराबर होता है, परिमाप या पेरिमेटर, टू इन्टू एल प्लस वी, परिमेटर यहाँ पे दिया गए है, 480, तो हम पुट कर लेते हैं, टू इन्टू लंबाई चोड़ाई का रेशियो आप देख रहे हैं, स्क्रेण पे 5 इस्टू 3 दे रखा हैं, तो यह है 5 रेशियो प्लस 3 रेशियो यहाँ से, चार सो असी एक्वल टू टू इन्टू पास तीन आर्ट रेशियो, तो यह 1 रेशियो बराबर हो गया 30, क्लेर हो गया, तो लंबाई हमारी हो जाएगी, लंबाई का रेशियो है 5 रेशियो तो 5 इन्टू 30, 150 मिटर यहाँ पे लंबाई हो जाएगी, तो चोड़ाई हो जाएगी 3 रेशियो बराबर 3 इन्टू 30, 90 मिटर, हमें फाइंड करना है यहाँ पे एरिया, तो एरिया बराबर होता है, L इन्टू B, एरिया एक्वल टो इन्टू B, तो हम बल्टाई कर देंगे, 150 इन्टू 90, 159, 135, 00, मीटर स्कॉर, आपने देखा, 13,500 मिटर स्कॉर आ रहा है, आप्शन करेक्ट कर लेते हैं, देख लेते हैं, आप्शन B करेक्ट है, तो B is the right answer, आपको समझ में आया होगा, यह टोटल यहाँ पे 5 questions complete हो गए हैं, कोई भी क्वेरी होती है, तो संजेसर माथ्स टेलिग्राम ग्रूप पर आप question वहाँ पे send करें, और join करें, संजेसर माथ्स टेलिग्राम चैनल, यदि कोई क्वेरी होती है, तो वहाँ पे आप send कर सकते हैं, यदि अभी तक आपने वीडियो को like नहीं किया है, तो जरूर like करें, और चैनल को subscribe करें, यदि पहली बार चैनल पे आये हैं, मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में, थेंक यू एंड थेंक्स पो वाचिंग, ये सीरीज ऐसे यूपी लेक पाल की चलती रहेगी,